है है कि यह यहां पर हम समय स्पेशल हैपिडाइज जैशन के बारे में पड़ेंगे तो एकए कर के देखते बच्चो ठीक है एक एक करके देखते तो सबसे पहला हमारा है है बच्चों यहाँ पर SP3 देखो यहाँ पर समझना D3S hybridization अब देखो D3S hybridization वैसे आप लोगों को confusion होगा कि SP3D होता है लेकिन यहाँ पर D3S hybridization तो इसको हम समझते हैं सबसे सिंपल एक एक्जांपल मैं आपके लिए लहता हूं बच्चों CRO4 CRO4 माइनस ठीक है यह मैंने आप लोगों के लिए एक्जांपल लिए CRO4 माइनस अब हम देखते हैं hybridization से हमेशा कौन से और कने यहांब का formation होगा σीगमा बोन का सबसे पहले chromium क्रॉमीयम का हम क्रॉमीयम का क्रॉमीयम का हम क्या करते बच्चों यहाँ पर oxidation न्मर निकाल के vacant orbital निकालते हैं क्रोमियम का हम सबसे पहले electronic configuration लिखते हैं तो chromium का electronic configuration क्या होता है बच्चो जैसा कि आप लोग जह जानते हो यहाँ पर होता है 3D5 4S2 ठीक है 3D5 4S1 ठीक है 3D5 4S1 होता है इसका hybridize है इसका जो होता है बच्चो आपका क्या होता है 3D5 4S1 तो अगर मैं इसका बनाना चाहूं और बाइटल तो यहाँ पर क्या बनेगा 1 2 3 4 D का एक D के 5 और इस पर एक 1 2 3 4 5 6 देखो यह मैंने बना दिया अब यहाँ पर क्या होगा बच्चो समझने वाली बात यह है कि यहाँ पर आपके देखो चार उक्सीजन है तो चार उक्सीजन तो आपके सिग्मा बना लेंगे चार उक्सीजन आपके क्या बना लेंगे बच्चो सिग्मा बन तो यहाँ पर क्या एगा सिया रोफ फॉर टू माइनस ठीक है इसको ध्यान से समझने चार उक्सीजन आपके सिग्मा बना लेंगे और यह दो उक्सीजन रहेंगे वह आपके क्या बनाएंगे मिटा पाई बन अब आप लोग जानते हो कि पाई बन वाला आपके हैब्रिडाइजाशन में इंवल नही ठीके 3D और 1s और आपके हैब्रिड आइसाशन रहेंगे और यह आपके क्या बना लेगे डी 3 S टैप क Lake बना लेगा hybrid orbital अब यह hybrid orbital कितने होंगे टोटल नम्मर में नम्मर में यह आपकी चार होंगे चार hybrid orbital बनाएंगे और चार hybrid orbital को आप लोगों ने arrangement में आप लोगों को बता है कि चार hybrid orbital आपका किस तरीके से arrange होगा टेटरा हैडल के form में तो यहाँ पर आपका स्ट्रक्चर कुछ ऐसा हो जाएगा देखो यहाँ पर यहाँ पर दो पाइल और यह only hybridization की वज़े से सिंग्मा बोंड बनेगा तो इस टैप के molecule का hybridization आपका D3S होता है थोड़ा से important concept है इसकी बारे में मैं आपको d block chemistry में और भी बताऊंगा लेकिन फिलाल आपको इतना ध्यान रखना है कि D3S नाम का hybridization भी होता है आप लोगों का ठीक है इसमें आपका 4 D3S और बैटल बनेगा इस तरीके से आपका configuration होता है ठीक है एक और हम देख लेते बच्चो यहाँ पर एक और हम यहाँ पर D4S hybridization D4S hybridization बच्चो इसका structure आप लोगों को ध्यान रखना है ठीक है structure आप लोगों को ध्यान रखना है और पिग्मेंट भी मैं आपको बताऊंगा एक एक करके D4S hybridization अब दीफोर S hybridization क्या होगा बच्चो सबसे पहले इसका मैं example ही लेता हूं example के तोर C-R-O-4 C-R-O-5 C-R-O-5 और बच्चो इसका structure आप लोगों को ध्यान रखना है इसका structure होता है butterfly structure कौन सा होता है butterfly structure यह आपका butterfly structure होता है butterfly structure कैसा बच्चो इस step से होता है आपका butterfly structure ठीक है अब यहाँ पर आप लोग देख सकते हो chromium ने कितने sigma bond देखो एक दो तेन चार पांच 5 sigma bond form किये अगर मैं chromium का लिखना चाहूं तो chromium का कितना है जाएगा 3D5 4S1 अब देखो इसका मैं 3D5 orbital बनाता हूं ground state में ही बात करेंगे बच्चो केवल और केवल कुन से state में ground state में मैं बात कर लेता हूं 3D5 4S1 अब देखो अब देखो यहाँ पर एक दो तीन चार पांच छे ठीक है अब देखो यहां पर total 5s expensive a ब्रून देखो सारे और में आपके किसमें पाटिसिपेट करेंगे hybridization में हैब्रे जाइशन में है पारिटद करेंगे और यह बना लेंगे और यहां पर जो एक होगा यह बॉन के फार्मेशन में काम आएगा और जैसा मैंने बतायास है जहाँ जहाँ हाँबर इनG होता है वहां सिंगा एक दोपकंद कंद तारईश्व तरी के से अरेंजू हो जाएगा बच्चु में आपको को बता बताता हो D3S टाइब का hybridization में एक तो S और और एक Dxy D yz और एक D zx यह कामने आएंगे ठीके और आपके D4S टाइब के hybrid orbital में आपको क्या कामने आएगा एक S orbital एक Dxy एक D yz एक D zx और यह सारे और आपके कामने आएंगे थोड़ा से इस चीज़ को ध्यान से समझो कि इसमें कौन से orbital कामने आते हैं वैसे अकसर अभी तक पूछा नहीं गया है लेकिन इस बार आप लोग उसे क्या पता पूछ ले तो इस तरीके के स्ट्रक्चर को थोड़ा से ध्यान अखो कि हाइब्र डाइजेशन यहां पर किस तरीके से हो रहा है यह आपका डी फॉरेस्ट टैप का हैब्र डाइजेशन था इसको थोड़ा सा आप अगर कंसेप्ट चुली समझोगे तो आप लोगों को ईजली समझ में आ जाएगा कि कि इसमें डील करना है ठीक है अब नाओ अब देखो यहां तक तो आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि किस तरीके से हाइब्र डाइजेशन निकान ला है अब कुछ हाइब्र डाइजेशन होता है बच्चो जिसको मैं बोलता देखो यहां पर समझना मैं आपको दो टैप क बाता बताता हूं उसको आप लोग अच्छे ढिंसे समखलोगे इनर डी और वाइटल दो टैप के हाईब दो टैप में अब हम समझतें एक और चीज इनर डी और वाइटल हाईबृडिडाईजैशन इनर डी और वाइटल हाईबृडाईजैशन और यह होता है बच्चो आपका outer d orbital type का hybridization अब इस बात को ध्यान से समझना है यहाँ पर इस बात को ध्यान से समझना है inner d type का hybridization और outer d type का hybridization actually में क्या होता है inner d orbital type का hybridization आपका क्या होता है d2 sp3 या फिर आपका dsp2 या फिर आपका d3 sp3 मतलब d orbital अंदर की ओर आएगा या फिर आपका dsp dsp3 यह आपके होते inner d type के hybridization ठीके और outer d जो आपने पढ़ा है अभी देखो sp3d यह तो आपने पढ़ा हुआ है sp3d2 यह आपने पढ़ा हुआ है sp3d3 यह भी आपने आप लोगों ने पढ़ा हुआ है ठीके अब इन दोनों में फरक कितना है ठीके इन दोनों में फरक क्या है तो आपको यह stat का hybridization maximum कहां देखने को मिलेंगे maximum आपको यहाँ पर यह आपको coordination compound में देखने को मिलेंगे coordination compound coordination compound आपका 12th में चेप्टर है उसमें आपको यही orbital देखने को मिलेंगे अब inner d orbital hybridization actually में क्या होता है due to the coordinate bond coordinate bond की वज़े से फर्म होगा inner d orbital का मतलब है आपका n-1 d orbital मतलब अब देखो अगर यहाँ पर n-1 d orbital और यहाँ पर n d orbital type का hybridization बस इस चीज को थोड़ सा ध्यान रखो अब मैं आपको बताता हो कि यह orbital किस तरीके से deal करेगा यह orbital केवल और केवल strong field ligand ठीक है strong field ligand अभी आप इतना समझे लो कि किस तरीके से हम करेंगे strong field ligand के presence में strong field ligand कौन-कौन से ligand क्या है यह मैं आपको आगी जाके आपको अपने आप समझने को मिलेगा वैसे एक्चुली में ligand आपका होता है वीच कें डोनेट दा लोन पेर electrons that is called ligand ठीक है उतना होता है अब मैं आपको आगी जाके तो यह आपके strong field ligand होंगे अभी आप थोड़ा से एक्जामपल ध्यान ध्यान इसमें रख लो थोड़ा से example ठीक है अगर मेरा o x हुआ तो भी हो जाएगा ठीक है इस टैप से थोड़ा से example आप लोग अभी ध्यान अख लो आपके लिए काम आ जाएंगे ठीक है अब हम समझते हैं कि इसमें इनर डी और वाइटल क्या होता है आप देखो strong field ligand क्या करेगा अन पेर इलेक्ट्रोन को पेर करने के काम करेगा ठीक है क्या करेगा यह पेर पेर और अन पेर इलेक्ट्रोन सारे अन पेर इलेक्ट्रोन को पेर करने का काम करेगा बस इतना समझो अब देखो एक example में बताता हूँ आपको इस के case में यह जैसे nico4 अब आपको इसका hybridization निकालना है अब सबसे पहले इस ट्रैप की condition में हम क्या करेंगे सबसे पहले इसका क्या निकालेंगे oxidation अब oxidation नमबर कैसे निकालेंगे अब देखो यहां पर oxidation नमबर निकालने का तरीका समझना एनाई को मैंने एक्स माल लिया तो एक्स लिधिया प्लस कितने CEE 4 दीआ एक स्वीधिना चार्ज ओता है इसके इस तरीके से नमर तो निकाल लियो अब एड का में लिपता हूं यहां पर एनाई का एलेक्टोरी कॉन्फिग्रेशन तो यहां पर टुंटी एट होता है तो यहां पर क्या जाएगा थ्रीडी एट फोरेस्टू अब मैं थ्रीडी एट बनाता हूं इस केस में थ्यान रखिए बच्छों आप लोग जो कि आपका अभी तो नहीं अजाने आगे आपको और अच्छे शीखने को मिल जा गए आपको बहुत अच्छे से शीखने को मिलेगा तो यहां पर मैंने एक यहां पर सकते हैं यहां पर इसको कोबार्ट कर लो बच्छों तो यहां पर निकाल लिया अब यह इधर चला जाएगा अनपेर इलेक्ट्रोन को पेर करेगा तो इन सब की केस में थोड़ा से समझने वाले बाते बाकी तो कुछ-कुछ दिक्कत नहीं है ठीक है बाकी कोई भी यहां पर प्रॉब्लम नहीं है अब अगर मैं इसको पेर करूं यहां पर आपका इस तरीके से हो जाएगा ठीक है इस तरीके से यहां पर आपका हो जाएगा पेर कर दिया है मिने इलेक्ट्रों को ठीक है अब यहां पर आपका एक एस और यहां पर कितने सीओ चार सीओ तो चार यहां पर अब यहां पर यह लेगेंड का काम क्या होता है ल यहाँ पर XEO 2Electron को डौनेट करेगा ,wo यहाँ पर XEO 2Electron को डौनेट करेगा तो hybridization मेें क्सक्ती केवल क्या किया participant किये 1SA armored tracks ,P weighted ranks आपके participant की तो यहा पर किस type हैriesis हो जाएगा Sabotus , SP3 C किस टाइप का हैब्रिडाइजाशन हो जाएगा बच्चों यहां पर आपका SP3 टाइप का हैब्रिडाइजाशन हो गया है तो यहां पर आपका structure कैसा बनेगा यह structure आपका कुछ ऐसा बन जाएगा tetrahydral जो कि आप समझ रहे होंगे काफी easily तो यहां पर इस तरीके से आपका structure बनता है लेकिन अब ध्यान से समझेंगे कि पहला इस्टेट आपको समझ में आ गया कि unpair electron को pair करना है अभी मैंने inner d orbital के बारे में नहीं बताया inner d orbital के बारे में मैं ने इक्स्ट एक्जामपल में बता बताता है लेकिन पहले unpair electron को pair करके इस तरीके से करना होता है इसको हम मैं को कोडिनेशन compound यह हमारा coordination compound होता है और एसा जो आपका inner d orbital का आपका inner d orbital का habitization आपको generally कहां देखने को मिलेगा coordination compound में कहां देखने को मिलेगा बच्चों यह आपको coordination compound में तो इस step के example को देखने के लिए आप लोग खुद एक बाद कोशिश करना पड़ेगा समझना पड़ेगा कि किस तरीके से हम इस step के question को deal करेंगे ठीक है बच्चों तो काफी easy है अगर आप एक दो बार कोशिश करोगे तो आप लोगों को अच्छे से समझ में आ जाएगा अब हम बात करते हैं यहां पर कि एक और dsp2 dsp2 का case लेते हैं एक हम ताकि आपको समझ में समझ में आ जाएं dsp2 dsp2 orbital का हम एक case लेते हैं ताकि आपको अच्छे समझ में आ जाए कि dsp2 hybridization किस तरीके से कहां होगा बच्चों ठीक है तो मैं आपको बताता हूँ एक एक करके dsp2 hybridization polyogicization जैसे मैंने ले लिया यहां पर की एक्जामपल में n i n i c n 4 कि यह मैंने ले लिया ठीक है अब देखो इसमें हम निकालते हैं इसमें सबसे पहले मैंने आपको क्या बताए था oxygen number निकाल ला है तो सबसे पहले आपrockे इसमें निकाला oxygen oxidation number तो यहां पर मैंने oxidation निकाल लिया जब मैंने यहां पर oxidation number निकाल लिया तो oxidation number के लिए इसको X माल लेता हूं तो यहां पर X plus 4 minus 1 CN के ओपर minus 1 charge होता है साइलाइड के ओपर minus 1 total minus 2 तो X equal to kतना हो जाएगा plus 2 तो यहां पर NI का plus 2 स्टेट में मुझे oxidation नमर लिखना है तो प्लस टू स्टेट में मुझे electronic configuration लिखना है तो सबसे पहले ni0 का लिखो तो ni0 का कितना होता है 3d8 4s2 अगर मैं बात करो ni plus 2 तो ni plus 2 के case में दो electron आउटरमोश शेल से बाहर निकाल लिए जाएंगे इतना तो आप लोगों मैंने देखो एक 2 3 4 ठीक यहां पर मैंने 3-2 8 बना दिया ठीक है और फार्एस में कितनी अब क्या करेगा यह अब क्या करेगा यह कि यहां पर आपको और उल्य którą को क्या करेगा झाल करेंग आप Unpair electron को pair करने का तरीका क्या है? समझना बात को ध्यान से अब Unpair electron को pair करेंगे यहाँ पर cn क्या मैंने आपको बता था strong fel ligand strong fel ligand होगा तो आपका Unpair electron को pair गराईगा बस अभी इतना जान लो यह आप से अभी नहीं पूछा जाएगा लेकिन फिर भी आप लोगों को याद होना चाहिए ठीक है अनपेर इलेक्टोन को पेर करा दिया मैंने तो यहाँ पर आपका क्या बन जाएगा बच्चो यहाँ पर आपका देखो इस तरीके से एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ अब यहाँ पर देखो अब क्या होता है एक्चुली में लीगेंट क्या होता है बच्चो लीगेंट क्या होता है लीगेंट आपका होता है कि जो लोन पेर इलेक्टोन को डॉनेट करें ठीक है जो क्या करें वीच कें डॉनेट इलेक्टोन पेर ठीक है वीच कें डॉनेट डोनेट, इलेक्ट्रोन पेर, इलेक्ट्रोन पेर मतलब दो इलेक्ट्रोन, अब दो इलेक्ट्रोन डोनेट करने के लिए एक औरबाटल में दो इलेक्ट्रोन होते हैं, तो पूरा औरबाटली वेकेंट होना चाहिए, पहले हम क्या करते थे, एक इलेक्ट्रोन को डोनेट करा यहां पर उने से से डोलेट में यहाँ बोने लिए यहा पर कुण से आपका कौन से भी यहां पर ranging कराने पड़ती है ठीक है अब यहाँ पर yen 4 यहां पर चार आपका और स्थ्रेडी यार्ड का फोरेस् यहां पर भी आपका 3D 2D 4S 4P आप देखो N के वेल्यु कितनी है यहां पर N के वेल्यु कितनी है 4A मतलब मैक्सिमम कॉंटर नंबर की वेल्ययु यहांपर 4S अब देखो D के वेल्यु कि तेन तो n-1 मतलब 3 आपको अपने आप आ गया ठीके मतलब 3D और और बाइटल इसलिए हम इसको बोलते n-1D और बाइटल इस बात को जान दो ठीके इस बात को जान दो ठीके यहां तक आपको समझ में आ गया होगा अब यहाँ पर एक S एक S orbital Sorry, यहाँ पर आपका 1 3D orbital, काम में आ यहाँ ओर दो आपके 4P orbitals आपके काम में आ गए यहीं सारे orbitals आपके hybridization में काम में आ गए अब यह आपस में hybridized होके ध्यान से समनना क्या बना लेंगे dsp2 type का hybrid orbital और dsp2 में जो d होगा वो कौन सा participate करेगा dx2 y2 वाला इस बात को थोड़ा सध्यान को बहुत ही important point दी x2 y2 वाला participate करेगा अब dsp2 का structure होता बच्चों आपका square planner क्या होता square planner यह other type का hybridization ही जो आपको आगे फिर पढ़ने को मिलेंगे यह आपको होता square planner ठीक है तो यहां पर आप क्या होगा कि यहां पर निकल बीच में आ जाएगा और बाकी चारों साइड आपका क्या लग जाएगा square planner geometry में cm तो इस तरीके से हम यहां पर structure को easily समझ सकते हैं देख सकते हैं ठीक है तो dsp2 आपका hybridization इस orbital में आपका होता है ठीक है तो यहां पर देखो टोटल minus 2 charge उपर बना दिया है इस तरीके से आपका hybridization होगा थोड़ा सा इसको थोड़ा सा आप लोग को आगे भी पढ़ने को मिलेगा तो आप लोग अभी से इसको समझो अब n-1d orbital हम क्यों बोलते क्योंकि देखो इसका नाम है inner d orbital और inner d orbital को हम बोलेंगे n-1d orbital मतलब बाहर वाले orbital से एक orbital अंदर तो यह हो गया आपका n-1d orbital आपको यहां तक समझ में आगया होगा यह आपके कुछ अधर टैप के एक्जामपल थे जो आपको एक दो बार दिदेख लेने चाहिए ठीक है एक दो बार समझने की कोशिश करो नहीं आये तो कोई बात नहीं इस से रेलेटेड हम आगे की और पढ़ेंगे आगे हमारा 12 में चैप्टर आएगा पार्ट वन का सबसे आखरी चैप्टर हमारा कोडिनेशन कंपांड तो उसमें हम अच्छे से पढ़ेंगे इसके बार में इसी के बार में मैक्सिमम पढ़ेंगे ठीक है तो अभी अगर समझ में या आया तो कोई बात नहीं लेकिन फिर भी हम लोगों को इसको ध्या लखना है कि इनर डी और वाइटल यहां पर इस तरीके से डील करते ठीक है तो अब हम चलते हैं नेक्स्ट नेक्स्ट अभी तक तो हमने हाइब्रिडाइजाशन को समझ लिया था अब मैं आपको बताता इस फोर्मूला फोर के यह निकलने का तरीका ठीक है है निकलने का formula ठीक है formula फोर क्यास अफ हाईजयेशन of hybridization hybridization के calculation के लिए formula आप देखो formula क्या होगा बच्चों ध्यान से समझना यहां पर देखो यहां पर formula होगा static number equal to half half vmca ठीक है इसको ध्यान दखलो vmc academy vmc academy इस तरीके से इसको ध्यान रखलो we are the balance electron in central item balance electron present edge central item present a central item यह जाएगा बच्चों आपका बात क्लियर है ठीक है अम क्या होगा number of monovalent number of monovalent non divalent बच्चों ध्यान से समझों monovalent item monovalent item के लिए ठीक है सी का मतलब क्या होगा काटाय है C का मतलब आपका क्या होगा? Cation Charge ठीके? और आपका A का मतलब क्या होगा? Nion Charge ठीके? यह आपका हो जाएगा अब यहां तक आप लोगों को समझ में आ गया होगा क्या क्या होता है? अब देखो यहां पर अब मैं आपको hysteric number बनाता हूँ SP होगा hysteric number 3 होगा तो hybridization SP2 होगा hysteric number 4 होगा तो DSP2 होगा या फिर आपका SP3 होगा ठीके? DSP2 तो अब यह आप छोड़ सकते हो ठीके? इसी तरीके से यहां पर देख लेते hysteric number और hybridization इस चीज़ को थोड़ा सा ध्यान से समझो ठीके? अगर देखो बच्चो अगर आपका hysteric number होगा 5 तो आपका होगा SP3D अगर hysteric number होगा 6 तो SP3D2 अगर होगा 7 तो SP3D3 तो इस तरीके से आपका hybridization होगा अब इसमें मैं inner वाला भी लिख सकता हूँ जो आप लोग समझ सकते हो बाद में बाद में समझ सकते हो यहाँ पर ऐसा भी लिख सकता हो बच्चो में D3 SP3 और इसकी जगह में लिख सकता हो यहाँ पर D3S यह भी हो सकता है तो इस तरीके से हम लोग hysteric number के हिसाब से अब हम क्या निकालेंगे बच्चो hybridization innerity orbital तो आपको maximum coordination compound में होगा तो इसके लिए आप लोगों को इतना देखने की बात नहीं है आप लोग इसी को ध्यान दो ठीके इसी को ध्यान दो कि रिके chemical bonding में ताकि आपको समझ में आ जाएगा ठीके अब सबसे पहले एक एक करके में आपर कुछ मौली की लिखता हूँ उसका आप लोगों को hybridization निकान ला है ठीके मैं एक दो example बताऊंगा फिर आप लोग वीडियो को purpose करके खुद से एक बार निकानने की कोशिश करना ठीके अब देखो यहाँ पर question calculate the hybridization calculate the hybridization of central atom central atom आपको central atom का hybridization निकान ला है यह आपका question है अब question में पहला है आपका ICL2 यहाँ पर आपका plus charge अब देखो इसका hybridization निकान ला है तो सबसे पहले मेरे पास formula क्या था बच्चो formula क्या है half vmc plus a अब देखो vmc a ठीके अब यहाँ पर half को रख दो ऐसे ही अब देखो valence electron central atom central atom पर valence electron कितना होता है बच्चो seven outer muscle में ठीक है कितने monovalent है chlorine आपका monovalent है monovalent होगा तो दो आपका हो जाएगा बात के लिए रहे दो monovalent atom इसके साथ attach है तो दो कर दिया अब यहाँ पर ketan कितना है एक ketan है तो minus one nn कितना है 0 है nn का मतलब minus 4 0 है तो total जब मैं इसको calculate करूँगा तो क्या आजाएगा seven two seven plus two nine nine minus one मतलब कितना eight तो इसको क्या कर दूँगा eight by two अब देखो जब मैंने eight by two किया तो इसका hysteric number कितना आगया four और hysteric number four के हिसाब से इसका hybridization हम क्या बात करेंगे अभी sp3 के बारे में बात क्लिए रहे बात क्लिए रहे बच्चो काफी easy है एक और example हम देखते है बच्चो यहाँ पर icl2 minus ठीक है second example icl2 minus अब इसका hybridization हम निकालते है इसी method से इसी method से और method से उस method से भी निकाल सकते है लेकिन हम लोग इस method से निकालने की कुश्च करेंगे valence electron कितना है इसमें होता है 7 iodine में central atom तो iodine होगा तो valence electron आपका 7 होगा number of monovalent atom कितना है बच्चो यहाँ पर 2 है ठीक है ketion कितना है 0 है इसको हम क्या बोलेंगे 5 5 के लिए आपका क्या होगा SP3D ठीक है इस तरीके से हाइबी डिजेशन हम केल्कुलेट कर सकते है एक और example यहाँ पर third example हम देखते है बच्चो तो third example हमारा क्या है बच्चो समझते है हम अच्छे से एक बार third example को third example हमारा है बच्चो यहाँ पर I3- तो इसकी तरीके को समझते किस तरीके से निकालेंगे third example है I3- अब देखो I3- का कैसे निकालेंगे half valence electron में कितने electron है central atom आपका 3 iodine है तो 3 iodine में से 1 iodine आपका central होगा तो central atom आपका कितना है बच्चो यहाँ पर seven, seven में से एक iodine का regalence electron count कर लिया, आप दोनों terminal कितने आपके monovalent है तो iodine आपका halogen group में आता है तो monovalent आपके कितने हो जाएंगे दो हो जाएंगे, बात क्लियर है यहाँ पर आपका ketan कितना है 0 NIN आपका 1 है minus 1 charge है मतलब 1 NIN है तो total फिर मैं calculate करूँगा तो यह आपका इस तरीके से आजाएगा और five आने की वज़े से इसका hybridization क्या आजाएगा, SP3D ठीके, I hope so कि आपको समझवा रहा होगा किस तरीके से हमको calculate करना है एक और question देख लेते हैं बच्चो CH4 CH4 का आपको निकालना है, तो किस तरीके से निकालेंगे बच्चो देखो यहाँ पर half into valence electron कितना होता है कार्बन पर 4 ठीके, monovalent है, monovalent कितने 4 है, NIN कितना है 0 है, और ketan b कितना है, बच्चो 0 है, दोनो 0 है, तो total कितना आ गया, 8 by 2, 8 by 2 का 4, 4 का मतलब आपका sp3 hybridization आप लोगों ने देखा भी होगा, मैंने ch4 का sp3 बनाया था एक और question देखते है बच्चो यहाँ पर if7 5th, if7 if7 का आप लोग बनाओगे तो आपका structure आप लोगों को समझ में आ जाएगा, एक बार कोशिश करो if7 का pentagonal bipyramidal बनेगा, ठीक है आप देखो यहाँ पर, iodine का कितना है बच्चो, valence electron 7 7 और monotomy कितना है 7 है, कोई चार्ज है 0 चार्ज है, ठीक है 0 चार्ज है, तो यहाँ पर ketan और NN भी आपका 0 हो जाएगा तो अगर मैं इसको calculate करोगा तो 14 by 2 मतलब 7 7 का मतलब क्या हो जाएगा बच्चो यहाँ पर SP3 D3, ठीक है इस तरीक से मैंने आपको बताया था अभी एक और, अभी हम example करेंगे बच्चो, इस पर 20-25 तब आपको समझ में आ जाएगा अच्छे से ठीक है, एक और example करते है बच्चो 5 अभी यहाँ पर 6 example देखते है बच्चो 6 example मेरे पासे BRF5, ठीक है BRF5, अब देखो BRF5 में मैं कैसे निकालूँगा बच्चो देख लेते हैं ध्यान से ठीक है, वैसे तो atom तो हम कोई साभी लिख सकते हैं लेकिन एक मैं particularly atom को select के हैं जिससे आपको सारी example अगर प्लस चार्ज होता तो यहाँ प्लस वर्ल, मैंने चार्ज होता तो यहाँ वन आ जाता ठीक है तो इस तरीके से लिख दिया अब इसमें यहाँ पर half 7 plus 5, 7 plus 5 equal to 2L, 2L मतलब यहाँ पर 6, 6 का मतलब यहाँ पर क्या हो जाएगा बच्चो आपका hysteric number 6 हो गया hysteric number जब आपका 6 हो गया तो यहाँ पर क्या हो जाएगा SP3D2 ठीक है SP3D2 यह इस तरीके से हम यहाँ पर hybridization निकाल सकते हैं ठीक है, एक और example देखते हैं बच्चो यहाँ पर फिर मैं आपको एक और तरीका बताऊँगा hybridization निकालने का दो तरीके बताऊँगा, दोनों में से कोई भी एक तरीका आप लोग यूज कर सकते हो ठीक है, एक और देख लेते हैं बच्चो यहाँ पर यहाँ पर 6-7, 7 में आपका क्या है बच्चो, CO2 काफी अच्छा और important example है इसको थोरा से ध्यान से समझना, CO2 में क्या करेंगे बच्चो, यहाँ पर half कर दिया, valence electron कितना है 4 है, valence electron तो 4 है क्या यह monoatomic है नहीं, oxygen आपका diatomic होता है, तो यहाँ पर आपका 0 ना कोई चार्ज है, ना कोई आपका NIN है, ना कोई के घ्रिटाइन है 8th नमर का example, CO3 2-, इसका मुझे निकालना है इसका मैं कैसे निकालूँगा देखो इसमें NIN गी आगया और केटाइन गी आगया, चलो ठीक है, NIN वाला के concept आगया तो half, अब इसमें valential में 4 electron है, oxygen diatomic होता है, monoatomic तो होता नहीं है, ठीक है, अब आपकस यहाँ पर आपका catine है catine है, chill NIN तो यह आपका catine नहीं है तो minus 0, अब NIN कितने वात्चों यहाँ पर 2 NIN है 2 तो में लिग दिया अब यहाँ पर कितना आजाएगा total, calculate tomar, और 16 by 2 मतलब क्या हो जाईगा 3 3 का मतलब yg sp 2 hybridization कितना आ जाएगा बच्चों यहाँ पर SP2 hybridization अब next यहाँ पर ध्यान से समझना एट के बाद 9th 9th example 9th example में आपको बताता हूं 9th example है बच्चों हमारे पास SCN minus बहुत ही ज़्यादा important very important एक बार में बच्चों से calculate नहीं होता है ठीक है SCN minus एक बार में calculate नहीं होता है काफी अच्छा एक्जामपल है simple है लेकिन एक बार में इस method से calculate करने में देतकलीफ आती है देखो यहाँ पर central atom हम किसको मालने central atom मैंने carbon को माना तो carbon का 4 बात clear है ठीक है carbon का चार हो गया अब carbon का चार हो गया तो यहाँ पर monoatomic तो नहीं है तो monoatomic zero लेकिन अगर triatomic molecule प्रेजेंट हो n is what triatomic n is what triatomic देखो more triatomic अब देखो monoatomic को हम plus करते थे diatomic के लिए हम कुछ नहीं करते थे लेकिन triatomic के लिए minus 1 करेंगे तो कितने triatomic है एक triatomic के तो minus 1 अब हम चलते चार्ज पर charge calculate करो यहाँ पर कितना चार्ज है यहाँ पर कोई भी आपका cation नहीं है तो minus 0 तो क्या यहाँ पर n i n होगा तो plus 1 ठीक है वही फर्मुला लगा रहा हूं लेकिन इसमें मैंने क्या interchange कर दिया इस formula में इस formula में मैंने कर दिया half v plus m minus cation plus n i n और यहाँ पर t मतलब triatomic को minus 1 कर दिया देखो यहाँ पर यही फर्मुला मैंने apply किया अब देखो इसमें क्या हो जाएगा बच्चों यहाँ पर 4 यहाँ पर 4 by 2 4 by 2 की वज़े से यहाँ पर क्या जाएगा 2 2 का मतलब कौन सा sp hybridization तो अब आप लोगों को समझदा आगया होगा किस तरीके से मैं यहाँ पर hybridization को calculate कर रहा हूं ठीक है एक और example देख लेते बच्चों यहाँ पर 7 7 का 10 example आप जितने example में करा रहा हूं उसी example को अगर आपने फिर से repeat कर लिया तो आप लोगो सब टैप के question हो जाएंगे ठीक है COCL2 अब देखो COCL2 यहाँ पर क्या होगा half valential carbon central atom valential में कितने electron बचो 4 electron अब एक तो डाइटोमिक है दू मोनो अटोमिक है तो दू मोनो अटोमिक मैंने add कर दिया डाइटोमिक को तो हमको लेना ही नहीं है या तो मोनो अटोमिक लेंगे तो जितने मोनो अटोमिक अटोम हो यहाँ पर ट्राइटोमिक के लिए माइनिस करके हटा देंगे ठीक है इतना कर लेना अब यहाँ पर ना तो यहाँ पर केटायन ना तो यहाँ पर ना तो शिक्स बाइटू का मतलब 3 3 का मतलब कौन सा SP2 hybridization क्या आ जाए का बच्चों यहाँ पर SP2 hybridization अब नेक्स्ट मैं एक यहाँ पर So2 CL2 तो यहाँ पर काफी example करेंगे So2 CL2 देखो यहाँ पर So2 CL2 के case में मैंने क्या किया यहाँ पर मैंने लिया हाफ sulfur कितने sulfur कितने यहां पर calculate करो यहां पर कितने sulfur है यहां पर आप देछ सकते हैए sulfur हогए sulfur ही आपका central atom हो तो central atom में कितने valence shell में 6 electrons वालेंशेल में ले ला लिया अब यहां पर die atomic तो 2 है और mono atomic 3 है तो हमको mon atomic को calculate करना die atomic को calculate नहीं करना है अब यहां पर कोई चार्ज नहीं है तो हटा दिया चार्ज खतम किया तो 8 by 2 8 by 2 का मतलब यहां पर कौन सा आ जाएगा 4 4 का मतलब SP3 देखो मैंने इसका SP3 भी बनाया होगा आगे जाके एक और एक्जाम्पल देखते हैं बच्चो हम यहां पर एक दो और एक्जाम्पल देखते हैं ताकि आपको और कंसेप्ट क्लियर हो जाए टू एल्थ एसो फोर टू माइनस अब इसका मुझे निकाल लाए तो कैसे निकालेंगे बच्चो देखते हैं यहां पर देखो सबसे के लिए हाफ एक्जानल में सिय्क्सिलेक्ट्र pó won ऑक्सिजन कितने हैं ऑक्सिजन सहरी डाई टॉम Самी के तो डाई एटॉमि के लिए जीरो काटम तो नहीं है तो कैटमेंट के लिए जीरो मैं कितने हैं बच्चो यहां पर दो एकाल大家都 फोटा होगा ऑपको एसा कुछ confusion होगा वी इसको हाफ कर दिता हूँ वी एम सी प्लस ए इसा लिखिए अब देखो एनाईन का मतलब क्या हुआ एलेक्टोन एड हुआ इसीलिए इसके आगे माइनस साइङ ठीक है इस तरीके से मैंने क्या अब देखो यह यह मैने लिख लिए अब यहां पर कितना हो जाएगा 8 by 2 8 by 2 का मतलब 4 4 का मतलब कौन सा hybridization SP3 hybridization यह आपको 12 तोरा समझ में आ गया होगा अब 12 के बाद 13 N2O N2O में आपको calculate करना है अब N2O में आप लोग कैसे calculate करोगी देखो यहां पर Half अब देखो N2O में calculate करने का तारीका समझना बच्चो यहां पर Half N2O के लिए हमको calculate करना है तो N2O में central atom आपका कुन होगा नाइट्रोजन तो central atom आपका nitrogen है कितने central atom है पाँच सरी central atom है central atom में कितने valence electron है 5 5 अब monoatomic तो नहीं है तो monoatomic 0 यहां पर नाइट्रोजन नाइट्रोजन आपका अब साथ में यहां पर कोई चार्ज नहीं है कोई चार्ज नहीं है तो खतम अब यहां पर कितना हो जाएगा बच्चो 4 by 2 मतलब क्या हो जाएगा 2 का मतलब SP hybridization आई होप सुक्या आपको यहां तक समझ में आया होगा अब यह हम एक और example करते हैं जी जैसे देखो 14 14 एक्जांपल देखते बच्चो और टू माइनस अब देखो यह वाला रूल आपका हर जगा अप्ली केवल नहीं होता है कहां कहां नहीं होता है वह वह मैं आपको बताऊंगा देखो यहां पर वैलेंस एलेक्ट्रों कितना है पाच ठीक है डाइटामिक जीरो ठीक है आठीक है जीरो एनायन का मतलब एक इलेक्ट्रों ठोट्ल कितना हो गया six by two six by two का मतलब sp2 मतलब three होगा तो sp2 hybrid digestion ठीक है इस तरीके से हम calculate कर सकते हैं अभी देखो nh4 प्लस का भी calculate करते है ठीक है nh4 प्लस का भी calculate करते तो यहां पर 15th question देख लेते हैं n h 4 03 का कैसी कल्कुलेट करेंगे देखो यहां पर एंश 4 प्लस का हम क्लोफ कैसे करेंगे ॡ Ñ व्लें अच फॉर इलेक्ट्रों 1 चार इटोमिख और कि ऑर क्यतना एक कटाएन है तो मैंने लिख दिया अब देखो यहां पर कितना जगा 5 Plus सब्सक्राइब कर सकते हैं लेकिन अगर मैंने बात किया आप लोग निकाल के बता हुआ हाफ वेलेंशल में पांच डाइटोमिक जीरो तो यहां पर टोटल कितना हो गया यहां पर आपके कितना है 2.5 मतलब इसको हम इस तरीके से नहीं निकाल सकते हैं इसका ऐबीडाइशेशन के लिए मुझे क्या ड्रो करना पड़ेगा ठीक है इस्ट्रक्चर ही ड्रो करना पड़ेगा तो सिंपल हम गो सकते हैं इस ट्रक्चर में हम टोटल नम्बर ऑफ शिग् टोटल नमबर ओफ सिग्मा बॉंड प्लैस लॉन पेर वही आपका इस्टेरिक नमबर हो जाएगा तो अगर मैं इसका बना के एक बार मैं आपको बताता हूं तब आपको आगे और मैं समझा पाऊंगा देखो यहां पर टोटल नमबर ओफ सिग्मा बॉंड एक दो और एक करेंगे ठीक है तो यहां पर आप लोगों को समझ में आ रहा होगा कि यहां पर तो बेटा हमको इस्ट्रक्चर ही बनाना पड़ेगा जैसे देखो आप लोग 17 17 में आपको बता आता हूं 17 में अगर मैंने CH3 यह दोट का मतलब आपका क्या होता है फ्री रेडिकल इसको हम औ इस मेथर से इसको भी कैलकुलेट नहीं कर सकते एक और कोशन है देखते हैं कोशन नमर 19 हमारा क्या है 162 XZF2 का मुझे निकाल ना है तो XZF2 का कही से निकालूगा बच्चो देखो यहां पर Half, Valenzel में कितने elektron है बच्चो XZ के Valenzel में 8 electron Mono Atomic 2 ठीक है, Charge 0 दोनों तरह total कितना हो गया बच्चो 10 by 2 10 by 2 मतलब 5 5 का मतलब SP 3D ठीक यह तो मेने निकाल लिया है यह एक में probability अstep है अब şur मैं ज आप लोग को जो कॉष्छन में method टुसे बता रहा हूं उस जो कॉष्छन में method टुसे बता रहा हूं वह स्वेम् ने आप्लाय करो और जहाईए ने , बहुत बहुत तो आपको अपने आप हो जाएगा कंसेट के लिए ठीक है उल्टा कर देना आप लोग देखो अब देखो यहां पर है कल्कुलेट दा हाइब डाइजाशन और सेंटर लेटर अब मैं यहां पर कुश्चन ले लेता हूँ X sculpture 2 X G F 240 ठीक है यहां पर में लेलेता हूँ 303 है हाल थार में लेका 3 weiterhin लेका यहां पर एक जी ओ 3 ठीक है फूर्ट मैंने में यहां पर ले लिया ICL-5 6 में ले ले लेता हूँ बच्चो यहाँ पर XZ-F6 XZ-F6 7 में ले लेता हूँ बच्चो यहाँ पर क्या ले लूँ बच्चो सोच लेते हम लोग ध्यान लगा लाते तो अपने आप आपको पता पढ़ जाएगा एक में ले लेता हूँ ICL-3 ठीज़ेगे ये ये मैंने ला लिया और बस इतना काफी है हाँ एक मैं ले लेता हूँ आपका SO2 ठीज़ेगे ये मैंने ले लिया चलो ठीज़ेगे यहां तक और इनने एक में N वाला भी ला को SO4 2- और एक में केटन वाला भी आप लोगों का ले लेता हूं यहाँ पर SCN माइनस ठीक है और एक में यहाँ पर के टैन वाला कुन सा है वेल्व बच्चो ICL2 प्लस इन सब का आपको निकालना है ठीक है इन सब का आपको निकालना है है इसको आपको अनिकालना बता रहा हूं देखो xdf2 xdf2 का कैसे निकालेंगे शबसे पहले हम टोटल वैंस इलेक्टर निकालेंगे तो तो यहाँ पर बच्चो कितना एट कितना तो 8 तो इंटू तो कितना ओगया 14 फॉर्टिन प्लस एट कितना रहिगा ऑप क्या करेंहें टोटल किसका डीबैल लैंड हम किसका टीवाई लगा दिए 8 का डिवैड लगाएंगे किसका डिवैड लगाएंगे 8 का तो 22 divided by 8 कितना आ जाएगा बच्चो आपका यहाँ पर आप लोग नुमिनेटर और यहाँ पर अगर आप डिवैड लगाओगे देहो इस तरीके से मैं डिवैड लगाता हूँ 22 divided by 8 तो यहाँ पर 2 times 16 और यहाँ पर कितना बच्चो यहाँ पर कितना बच्चा यहाँ पर आपका बच्चा 6 ठीके तो इससे और इससे मुझे मतलब है मुझे इससे और इससे मतलब है तो 2 तो आपका क्या हो जाएगा यह वाला आपका क्या हो जाएगा bone pair तो 2 आपका क्या हो गया bone pair और यहाँ पर 6 electron extra बचे और इस 6 को में क्या करूंगा divide by 2 लगा दूंगा तो यह क्या बन जाएगा बच्च बिटा हमारा lone pair ठीक है तो total कितना हो गया 2 तो आपका bone pair है और 3 आपका lone pair है इस method का benefit यह है कि हमको number of lone pair भी पता पढ़ जाएंगे तो 2 प्लस 3 कितना हो जाएगा बच्चो इस्टेरिक नमबर 5 और 5 का मतलब SP3D ठीक है इस तरीके से हम निकालेंगे total valence electron पहले निकालेंगे उसको divide by 8 करेंगे जो हमारा यहां पर 6 बचेगा और एक बार हमारा 2 बचेगा ठीक है ठीक है divider 2 हो गया 2 मतलब bone pair अब इसको हम क्या करेंगे 6 by 2 कर देंगे जो हमारा की क्या होगा number of lone pair तो इस तरीके से हम calculate करेंगे एक और example देखते बच्चों इसमें हमने यहां यहां पर 10 example लेखे तो तेनों को दसों को example को दखेंगे हम एक एक करके देखो XZF4 XZF4 का हम कैसे calculate करेंगे निकालो सबसे पहले total valence electron निकालो कितना है ATK कितना होगा 8 और 4 flourine ने और 4 flourine में 7 गप्राइब तो टंटी एट 28 26 एट आपका कितना होगा 36 ठीक है आप देखो 36 में में क्या ख्या करूंगा total balance electron में इसको divided by 8 कर दूँगा 36 divided by 8 कितना आ जाएगा बच्चों जल इसे निकालो तो red वाइट आपका कितना होग में चला झाएगा ठीक है और आपका रिमेंडिनिग क्या बचेंगा रिमाइंडर आपका क्या बचेंगा घृ आपका लोन बेर और ये क्हांन पेर तो ट। अगर मैं निकालना चाहूं इस्टेरिक नमबर तो four plus two equal to कितना हो जाएगा six ठीक है और six इस्टेरिक नमबर के लिए structure क्या हो जाएगा sp3d2 hybridization तो इस तरीके से भी हम calculate कर सकते हैं हमारे पास तरीके काफ यह इस तरीके का फाइदा यह है कि हमको number of loan pair पता पढ़े पढ़े जाएगा structure में ठीक है इस इसका फाइदा यह है एकोड देख लेते बच्छे एसो थ्री एसो थ्री का example देख लेते हैं अब total valence electron फिल में निकालूँगा तो sulfur में कितना होगा बच्चो calculate करो sulfur में total valence electron आपका कितना है six और oxygen three three oxygen का भी कितना हो जाएगा six total calculate करो how many valence electron are present in this molecule तो देखो बच्चो यहां पर six यह होगा आपका 18 18 plus six मतलग 24 अब 24 divided by eight अगर में लगांगा तो आपका कितना आ जाएगा बच्चो 24 divided by eight अगर में लगांगा तो यहां पर आपका कितना आ जाएगा कि calculate करो 24 divided by eight अगर में लगांगा तो यहां पर आपका कितना आ जाएगा आए यह आपका आ जाएगा three ठीक है और three और आपका reminder कितना बचेगा जी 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 रो तो hysteric number कितना हो जाएगा three plus zero equal to three three का मतलब कौन सा hybridization sp2 इस तरीके से हमने यहां पर hybridization calculate कर लिया अभी एक और एक्जामपल देते हैं बच्चो और भी एक्जामपल मैंने बता है एक्जी ओ एक्जी ओ थ्री आप देखो एक्जी ओ थ्री का कितना होगा देखो सबसे पहले हम क्या calculate करेंगे total balance electron total balance electron कितना हो जाएगा eight plus three into six 18 प्लस प्लस eight मतलब यह 18 plus eight मतलब 26 अब total balance electron को divide by eight करना है तो यहां पर मैंने क्या कर दिया 26 divided by eight कर दिया अब 26 divided by eight किया तो यहां पर हमारे पास freaked तो हो गए और दो reminder बच्चा अब reminder को मुझे divide by 2 करना है तो क्या हो जाएगा बच्चो यहाँ पर 3,1 और hysteric number क्या हो जाएगा 3 plus 1 equal to 4 4 का मतलब आपका कुन सा hybridization बच्चो SP3 hybridization ठीके इस तरीके से हम यहाँ पर hybridization calculate कर सकते हैं अभी हम एक और समझते हैं यहाँ पर ICL5 ठीके मैंने दो मेथड बता रहो बच्चो दोनों मेथड कहीं ना कहीं failure होता है तो इस तरीके से ध्यार रखना है ICL5 ICL5 का अगर मुझे निकालना होगा तो कैसे निकालूंगा बच्चो ध्यान से समझना देखो यहाँ पर हम सब्सक्रकाइब स्थाइब o और्य में अगर में इट का डिवाइड लगाँ ओंगा मतलब 42 डिवाइड वाइड बंधे वाइट तो 42 डिवाइड दिवाइड पाइड बश्यां मैं reminder को sorry reminder को हम two से divide कर देंगे तो क्या हो जागा five four one अब हमारे पास five four one हुआ तो hysteric number कितना हो गया five plus one five plus one का मतलब six six का मतलब sp3 d2 यह आपका hybridization हो गया next अब हम देखते xdf6 यह सारे method आप method one में भी apply करना ठीक है अलग-अलग इसी लिए मैंने लिए example ताकि आप लोगों को समझने आ जाए कि किस तरीके से कौन से example को हम deal करेंगे देखो xdf6 xdf6 में कैसे निकालेंगे calculate this total valence electron तो यहाँ पर कितना हो जाएगा eight eight plus यहाँ पर six into यहाँ पर कितना हो जाएगा seven seven six a forty two forty two plus eight मतलब कितना हो जाएगा तो कितना हो जाएगा 50 divided by eight 50 divided by eight आपको कितना हुआ eight से अगर आप 50 को डिवाइड करोगे तो यहाँ पर आपका six आ जाएगा और साथ में आपका one हो जाएगा स्टेरिक नमबर आपका six plus one six plus one का मतलब seven seven का मतलब कौन सा हो जाएगा आप लोग खुद देख सकते हो एक लोन पर बचेगा इसमें आप लोग वेसा इस्ट्रक्चर बना के भी खुद देख सकते हो एक लोन पर आपका पका बच रहा होगा ठीक है अब देखो नेक्स्ट इग्जाम्पल देखते बच्चो आई सी एल थ्री आई सी एल थ्री में हम कैसे करेंगे देखो यहां पर टोटल वेलेंस इलेक्टर निकाल लो यह आपका five सोरी हेलोजन है ना हेलोजन में seven seven plus three into seven ठीक है तो आपका seven कितना हो जाएगा बच्चो यह आपका टुटल वेलेंस इलेक्टर डिवाइड़ वाई eight करना है तो टुटल वेलेंस इलेक्टर डिवाइड़ वाई eight कर दिया eight के eight में आपका कितनी time जाएगा बच्चो यह आपका दो देख सकते हो आप three बार और कितना reminder बचेगा four four को divide by two कर देंगे तो यहां पर कितना बजाए से हम यहां पर भी calculate कर सकते है hybridization आप देखते next example एसो four two minus अब देखते एसो four two minus तो एसो four two minus का कैसे निकालेंगे बच्चो सबसे पहले टोटल वेलेंस इलेक्टर निकालो कितना हो गया बच्चो यह आपका six plus four into six ठीक है और यहां पर oxygen में में कितना है बच्चो minus two का मतलब य अब टोटल कितना हो गया बच्चो देखो six 24 24 प्लस six 24 प्लस six आपका 30 32 ठीक है आप देखो total valence electron divided by eight 32 divided by eight तो 32 divided by eight मतलब four और reminder कितना बचेगा जीरो अगर मैं दो दोसी डिवाइड करूँगा तो भी कोई फरक नी पड़ेगा जीरो ही होगा तो hysteric number कितना होगा four plus zero equal to four four का मतलब sp3 hybridization देखो आप कितने easily निकाल सकते हैं ठीक है आप कितने easily इसमें निकाल सकते हैं आपको समझ होंगे अब देखो next example SCN minus SCN minus अब देखो इसमें आपको total valence electron निकालना है तो कैसे निकालो कि सिल्फर में कितना होता है six carbon में four और nitrogen में आपको कितना होता है five और एक लेक्ट्रों आए तो प्लस one total कितना हो गया six SP hybridization और पहले भी मैंने calculate किया था तो क्या है था SP hybridization ठीक है इस तरीके से हम यहां पर निकाल सकते हैं अब देखो ICL two plus का ICL two plus का हम कैसे calculate करेंगे कितने valence electron है seven सबसे पहले मुझको क्या निकालना है सिंपल सी कंसेर्ट समझो total valence electron निकालना है तो यहां पर seven दो सी एले तो seven ठीक है और यहां पर प्लस one है तो एक electron बाहर गया है ठीक है तो माइनस one total कितना हो गया seven fourteen plus seven twenty one twenty one minus one तो यहां पर 20 आ गया अब total valence electron divided by eight sorry तो कितना जाएगा 20 divided by eight आप लोग खुद समझ सकते हो यहां पर आएगा बच्चो टू और reminder बचेगा four four divided by two करेंगे तो two comma two आ जाएगा अब इस्टेरिक नमबर निकालना चाहो तो two comma two का तो यहां पर कितना आ जाएगा बच्चो फोर और four का मतलब कौन सा सकते हैं इस तरीके से हम किसी भी एटम का भी निकाल सकते हैं लेकिन यह हाईडूजन की केस में फेलियर है यह मेथर आपके हाईडूजन के केस में ठीके हाईडूजन के केस में फेलियर है ठीके इस चीज़ का ध्यान रखना अगर मैं c h 4 का इसके थूर निकालना चाहूंगा तो c h 4 का कैसे निकालूगा देखो टोटल विलेंश electron equal to carbon का कितना होता है बच्चों वेलेंशल में 4 होता है और hydrogen का कितना होगा 4 total कितना आ गया 8 आ गया अब दो एट divided by 8 मतलब 1 तो hydrogen की case में यह अक्सर हापका failure होगा अगर मैं NH3 का निकालना चाहूंगा CH4 का तो नहीं निकलेगा देखो यहां पर CH4 का अगर मैं उस मेथर से निकालना चाहूंगा हाफ इंटू वेलेंस एलेक्टोन 4 चार एटम है जीरो जीरो तो यहां पर कितना आ जाएगा 8 बाय 2 मतलब कितना आ जाएगा 4 4 का मतलब SP3 ठीक है hydrogen में नहीं निकलेगा अगर मैं इसी में एक और example देखना चाहूं कि जैसे मैंने देख लिया देखो यहां पर एक और example कहां failure होता है example अगर मैं बात करना चाहूं example कि यहां पर NH3 NH3 के condition में तो NH3 के condition में अगर मैं total valence electron निकाना चाहूं तो 5 प्लस 3 कितना हो जाएगा 8 हो जाएगा अब total valence electron divided by 8 तो कितना हो जाएगा 8 by 8 equal to 1 तो यहां पर भी नहीं निकलेगा इस method से ठीक है आप देखो NH3 NH3 ठीक है NH3 हो गया अब NH3 हो गया तो यहां पर क्या करेंगे बच्चों simple समझना half into Vmca यह होता है तो half into valence electron 5 और monoatomic 3 है तो 0 charge है तो खतम तो यहां पर 8 by 2 divided by 4 मतलब SP3 तो यह सक क्या हुआ कि यहां नहीं निकला यहां पर हमको क्या करना है कि hydrogen की case में total valence electron divided by 2 कर देना है total valence electron divided by 2 करना है ना की 8 करना है ना की 8 करना है total valence electron divided by 2 करेंगे तो जैसे ही मैं total valence electron divided by 2 करूंगा तो आपको कितना आ जाएगा 4 यहां पर भी अगर मैं total valence electron divided by 2 करूंगा तो आपको कितना आ जाएगा बच्चों 4 आ जाएगा आप लोगों समझ में आ गया ओगा अब नेक्स ट्राक्चर में पीपाइ पीपाइ डीपाइ बोन्डिंग ठीकिए उसके बारे में अच्छे से कंसेट को क्लियर करेंगे ताकि आप लोगों कभी भी प्रोब्लम ना हो फिर में उसका भी एक आपको शॉटकट में मेथड ही हम चलेंगे bond एंगल और bond parameter ठीक है आपको यहां तक अच्छे समझ में आयोगा सो थैंक्स फोर वाचिंग दिस